मूंगफली एक प्रमुक तिलहन फसल है मूंगफली का विंस्पतिक नाम अराकाईज हाइपो गिया है मूंगफली रेतीले इलाकों में जमीन के अंदर पाई जाती है मूंगफली रास्ते में कहीं भी आसानी से मिल जाती है जो की एक तरह का सस्ता और प्रोटीन से भरपूर अच्छा खादय पदार्थ है इसे साथ ले जाने में आसानी होती है इसमें मास अंडाओ, रफलों से कई गुना ज्यादा प्रोटीन पाई जाती है स्वास्थिय लाब के साथ ही यह स्वादिश्ट भी होती है मूंगफली केवल बड़ो ही नहीं बलकि बच्चों के लिए भी बहुत ही लाबकारी होती है यहां एक शोज से पता चला है कि मूंगफली से बने उत्पादों को अलपाईू में बच्चों को खिलाने से अलजी होने का खत्रा कम रहता है 2015 की रिपोर्ट के मूंगफली उत्पादों का उप्योग करने वाले बच्चों में अलजी होने के खत्रे को 80% कम किया जा सकता है हालां कि अगर बच्चे 5 साल की उम्ड के असपास मूंगफली खाना चोड़ भी दे तो भी इसका लाब मिलता है New England Journal of Medicine में प्रकाशित एक शोद में यह दावा किया गया है कि कम उम्ड में मूंगफली के सेवन से इससे संबंधित अलजी का खत्रा कम हो जाता है किन कॉलेज लंदन के प्रमुक शोद करता गिडियोन लेक के मुताबिक मूंगफली से अलजी के जोखिम वाले अधिकान शिशो इससे बचे रहते हैं अगर वे अपनी उम्ड के शुरू आती 11 महीनों के भीतर ही इसे खाना शुरू कर देते हैं शोद में 550 बच्चों को शामिल किया गया था इनमें से 280 को मूंगफली से दूर रखा गया और 270 ने इसका सेवन किया सभी प्रतिभागियों को उसके बाद 12 महीनों तक मूंगफली के सेवन से दूर रखा गया कई परीक्षनों के माध्यम से प्रतिभागियों के रक्त में मूंगफली की अलजी का मापन किया गया शोध में पाया गया की एक साल तक मूंगफली का सेवन न करने पर भी छह वर्ष की उम्र में उनमें अलजी में कोई खास व्रुद्धी नहीं हुई कुल मिलाकर शोध में पाया गया कि जिन बच्चों ने मुंगफली का सेवन किया, उनमें इस से संबंधित लजी का खत्रा उन बच्चों की तुलना में 74 प्रतिशत कम पाया गया, जिन्होंने इसका सेवन नहीं किया ऐसा नहीं है कि मुंगफली केवल बच्चों को ही फाइदा पहुंचाती है मुंगफली खाने का लाभ हर उम्र के लोगों में होता है मुंगफली के फाइदे मुंगफली पाचन शक्ती बढ़ाने में कारगहे हालांकि मुंगफली को भूंकर खाना ज्यादा बहतर होता है मुंगफली का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इसमें पाई जाने वाला औरल हॉट फ्रेंडली होता है इसके उप्योग से दिल के मरीज को काफी लाब होता है मुंगफली खाने से कोलेस्टराल कम होता है जो की हड्डियों को मजबूत करता है। से पहले देख पाएं।